हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। मैं अजय आप सभी का welcome करता हूं अपने इस यूट्यूब के चैनल Ajay VidyaGyan पर। बच्चों, जैसा कि पता है आपको, हमारी इस यूट्यूब चैनल पर VidyaGyan School की तैयारी करवानी शुरू हो चुकी है। एकदम फ्री में आप सभी की हम तैयारी करवा रहे हैं। और देखिए, हमारी इस यूट्यूब चैनल पर जो तैयारी करवाई जाती है एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट करवाई जा रही है। अगर आप भी VidyaGyan School की तैयारी कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जरूर जुड़ेगा। सबसे पहले मैं अपने बारे में बता देता हूँ, मेरा नाम अजय कुमार है और मैं पहले ही VidyaGyan School की परीक्षा पास कर चुका हूँ। और मैं अपना जो एक्सपीरियंस है, मैंने कैसे तैयारी की, मैंने कैसे VidyaGyan School की परीक्षाएं पास की। इसकी दो परीक्षा होती है। पहला आपकी लिखित परीक्षा होगी जो आपके ब्लॉक में होती है, उसके बाद आपका दूसरा मेन एग्जाम होगा ऑनलाइन, जो आपका या फिर VidyaGyan School में होगा या फिर VidyaGyan School के द्वारा जो कोई भी सेंटर होगा वहाँ पर आपको जाना होगा। ठीक है, तो दो एग्जाम होते हैं इसके। पहले एग्जाम की हम तैयारी कर रहे हैं जो आपका अठारह दिसंबर दो हज़ार बाईस को होने वाला है। और मैं आपको बता देता हूं, मैं पहले इस परीक्षा को पास कर चुका हूं, तो मैं आपकी तैयारी एकदम अच्छे से करवाऊंगा। यूट्यूब पर बहुत सारे लोग हैं जो अपना कोर्सेज बेच रहे हैं। पहले उन्होंने दो सौ निन्यानवे रुपये का बेचा था, उसके बाद अब वो चार सौ निन्यानवे रुपये वाला कोर्स लेकर आए हैं, कोई वीडियो वाला। तो आपको किसी का भी कोर्स लेने की जरूरत नहीं, वो एकदम फेक कोर्सेस हैं। कोर्स हमारे पास भी अवेलेबल हैं बहुत सारे, पर हम क्यों नहीं बेच रहे हैं, क्योंकि आपके पास टाइम नहीं है। अब एक महीने में कोई कितना कैसे पढ़ाई कर लेगा। एक महीना आपके पास टोटल बचा है, पर एक महीने में हम आपकी पूरी की पूरी तैयारी करवाएंगे। हाँ, चाहते तो हम भी अपना कोर्स बेच सकते थे, हमारे पास बहुत सारे कोर्सेस हैं, पर हमने नहीं बेचा क्योंकि हम आपकी तैयारी एकदम अच्छे से करवाने अच्छे से करवाना चाहते हैं। और मुझे पता है ज़्यादातर जो बच्चे हैं वो ग्रामीण एरिया हैं, यानी कि वो मिडिल क्लास फैमिली से और गरीब फैमिली से बिलोंग करते हैं, वो कहाँ चार सौ निन्यानवे रुपये पे कर पाएंगे एक महीने के लिए, वो भी नहीं। यार आप ऐसा मत करना किसी के साथ, आपको किसी के भी कोर्स लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास ज़्यादा पैसे हैं तो आप कोर्स खरीदो और उस कोर्स में आपको कुछ नहीं कुछ नहीं मिलेगा। और मैं आपको बता देता हूँ, जो जो स्टूडेंट पहले ही इस परीक्षा को पास कर चुका है वो आपकी तैयारी एकदम अच्छे से करवाएगा। जैसे कि मैं, मुझे पता है कि कैसे प्रश्न पीछे पूछे जाते हैं, कितना टाइम मिलता है परीक्षा में, किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो वही मैं आपको अपने वीडियो के थ्रू आपकी तैयारी करवा रहा हूं। तो आप किसका साथ दोगे, मेरा साथ दोगे या फिर उन लोगों का जो बच्चों से ठग, बच्चों के साथ ठगी कर रहे हैं। चार सौ निन्यानवे रुपये का कोर्स बेच, पहले दो सौ निन्यानवे का बेचा, फिर चार सौ निन्यानवे का। मुझे पता है, मेरे पास भी कोर्सेज पड़े हैं, मैं चाहता तो मैं बेच सकता था, पर मैंने नहीं बेचा। क्यों नहीं बेचा? क्योंकि ज़्यादातर जो बच्चे वो ग्रामीण गाँव से बिलोंग करते हैं, वो कहाँ इतने रुपये अफोर्ड कर पाएंगे। और जो स्कूल है एकदम जो बच्चे पढ़ नहीं सकते, मतलब जिनकी फैमिली सपोर्ट नहीं कर पाती है, पढ़ा नहीं सकते अच्छे से, उनके लिए स्कूल है। अब उस चीज़ में भी मैं पैसे अपने बनाऊं तो वो सही नहीं रहता है। ठीक है, मैं चाहता तो मेरा भी कोर्स है, मेरे पास चार पांच कोर्सेस हैं, मैं नहीं बेच रहा हूँ। मैं इसलिए नहीं बेच रहा हूँ क्योंकि बच्चों को, जो बच्चे ज़्यादातर है, बच्चों के माता पिता गरीबी हैं, तो मैं क्यों उनसे पैसे लूंगा। और इस तरह के पैसे मुझे बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो आपकी तैयारी एकदम फ्री में मैं करवा रहा हूँ इस, इस बार। और बहुत सारे वीडियो हमारे रिकॉर्ड हो चुके हैं, अपलोड हो जाएंगे एक दो दिन में, और डेली आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर तीन चार वीडियो देखने के लिए मिलेंगे। अब जितने भी मैं प्रश्न इस वीडियो में करवाऊंगा वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वही VidyaGyan School की परीक्षा में हूबहू आने वाले हैं या फिर उनसे मिलते जुलते। और मैं बता चुका हूं, मैं पहले इस परीक्षा को पास कर चुका हूं, तो आपकी तैयारी एकदम अच्छे से करवाऊंगा। आप मेरे साथ जुड़िए, मुझे सपोर्ट कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए आगे। अब वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखिए, और प्रश्न को आपको अच्छे से पढ़ना है। देखिए पहला प्रश्न क्या बोल रहा है, कौन सी आकृति दूसरों के साथ मेल नहीं खाती है। कौन सी आकृति है, इनमें से यहाँ पर ऑप्शन दिए गए, option number A, B, C और डी। इनमें से आपको बताना है कि कौन सी आकृति दूसरों के साथ मेल नहीं खाती है।
तो देखो बच्चों, यहाँ पर क्या है, दूसरी आकृति मतलब दूसरों के साथ मेल नहीं खाती। आप पहली वाली आकृति देखोगे, यहाँ पर कितने, यहाँ पर ऐसे कुछ वर्क करके बना हुआ है, ये वाला बना हुआ है, इसको आपने देख लिया अच्छे से, ठीक है। उसके बाद इसको देख लिया, इसमें कितना है। आप देखिए मेनली क्या फोकस करता है यहाँ पर, जो पहले वाले में कितने, आप इनको देख लीजिए साइड में जितने भी आपको यहाँ पर लाइनें दिख रही हैं, पहले वाले में चार थी, इसमें कितनी थी चार, और इसमें एक दो तीन चार, इसमें भी चार हैं, और इसमें कितनी एक दो तीन चार पाँच, इसमें पाँच हैं, और इसमें कितनी एक दो तीन चार। तो आप सोच रहे होंगे अलग तो सी होगा, पर अलग सी नहीं होगा, मैं आपको बताता हूँ अलग क्या होगा। ये मैंने बनाया खुद ही क्वेश्चन, ठीक है। तो अलग क्या होने वाला है, ऑप्शन नंबर डी होने वाला है, क्योंकि आप जितने भी देखोगे वो टेढ़े मिच के दिए गए हैं, मतलब कोई किस डायरेक्शन में, कोई किस डायरेक्शन में, पर ये जो चौथा है वो एकदम जो लाइन है उसकी सीधी डायरेक्शन में, यानी कि एक वर्ग बन रहा है और वर्ग की जो लाइनें होती हैं सीधी डायरेक्शन में होती हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसी तरह के प्रश्न मतलब घुमा फिरा के VidyaGyan School में पेपर में पूछे जाते हैं। दूसरा प्रश्न हम देखते हैं। दूसरा प्रश्न दिया गया है हमारा, वह चुने जो दूसरे से अलग हो। क्या है, वह चुनो जो दूसरे से अलग हो। तो इसमें अलग कौन सा हो सकता है बच्चों? देखिए प्रश्न को आप ध्यान से पढ़ेंगे और देखेंगे। यहाँ पर आप देखिए ऑप्शन नंबर ए में क्या दे रखा है। ऑप्शन नंबर ए में एक वर्ग टाइप का है, उसमें इस तरह से एक वर्ग टाइप का और उसमें आकृति को क्रॉस कर दिया इस तरह से, ठीक है। दूसरा देखेंगे उसमें भी इस तरह से क्रॉस कर दिया वर्ग टाइप में। और तीसरा देखेंगे आप कि उसमें भी एक वर्ग टाइप का उसको घुमा दिया और बीच में एक ऐसे करके उन्होंने बना दिया है सेम टू सेम, ठीक है। अब इसमें से आपको अलग ढूंढना है, तो अलग क्या होने वाला है? देखो अलग होने वाला है बच्चों कौन सा, ऑप्शन नंबर डी अलग होने वाला है। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर है, क्योंकि जब आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे कि जो वर्ग है वो इसके अंदर हो गया है, वर्ग है इसके अंदर हो गया, उसके बाद से ऐसे ऐसे करके उनको मतलब बनाया गया है, तो ये बिल्कुल अलग है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल अलग है, ठीक है। आगे देखते हैं हमारा तीसरा प्रश्न है, और मैं आपको बता देता हूँ इस वीडियो में टोटल आपको पांच प्रश्न देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि आपको मैं अच्छे से समझाऊंगा तो वीडियो थोड़ा लॉन्ग हो जाता है, ठीक है। अच्छे से समझा रहा हूँ इसलिए आपको डेली जितने भी वीडियो अपलोड हो जाएंगे उसमें पांच पांच प्रश्न देखने के लिए मिलेंगे। कितने कितने? पांच पांच प्रश्न। ओके बच्चों, क्योंकि इन प्रश्न को बनाने में भी टाइम लगता है। आगे देखेंगे प्रश्न नंबर तीसरा, कौन सी आकृति दूसरों के साथ मेल नहीं खाती है? कौन सी आकृति है वो दू-, दूसरों के साथ मेल नहीं खाती है? तो देखो वो आकृति कौन सी है, यहाँ पर आकृति होगी आपकी option number C. Option number C हमारी आप-, आकृति होने वाली है, क्योंकि आप जब यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर ये, ये जो ला, लास्ट में यहाँ पर जितना भी दिया गया है उसमें क्या दिया गया है, पहले में त्रिभुज है इस, इस टाइप से, ठीक है। उसके बाद एक वर्ग है, ठीक है, वर्ग के अंदर वर्ग है। उसके बाद यहाँ पर देखोगे आप यहाँ पर क्या दिया गया है, पहले में कितनी लकीरें थी, त्रिभुज में तीन होती हैं, एक दो तीन, ठीक है, गॉट it. उसके बाद चार, अ, वर्ग में कितनी होती है, चार। उसके बाद इसमें कितनी होनी चाहिए थी, उसमें इसमें एक दो तीन चार पाँच तो थी, पर इसके बाद भी आपको ये कैसा कैसा बनना चाहिए था, ये ऐसा बनना चाहिए था इसके, इसके बाद भी, तो ये कैसा नहीं बना, इसलिए ये ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा, ठीक है, ये अलग है। प्रश्न नंबर चौथा देखते हैं, वह चुने जो दूसरों से अलग हो। इसमें इसमें भी वही चुनना है, वह चुने जो दूसरे से अलग हो। तो देखो इसमें दूसरे से अलग आपको ढूंढना है कौन सी है। आप सभी आकृति को नोटिस कीजिए, अच्छे से देखना है, ए बी सी और डी सभी को देखना है। पहले में देखोगे, पहली वाली आकृति देखी, दूसरी वाली देखी, तीसरी वाली देखी, चौथी वाली देखी, अब इनमें से अलग कौन सी है? तो देखोगे आप यहाँ पर जो आकृति चार है वो अलग है। अब अलग क्यों है? क्योंकि ये आकृति जो है <clears throat> यहाँ पर आप देखोगे पहली वाली जो आकृति त्रिभुज थी इस तरह से दिख रही थी। देखिए VidyaGyan School की परीक्षा में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो मैं आप इस वीडियो में बना रहा हूँ, घुमा फिरा के। आपको लगता है कि ये सही होगा पर वो सही नहीं होता। असल में ऑप्शन नंबर इसमें डी सही है। कि, कितने कितने बच्चों ने सही किया वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, कितने आपके क्वेश्चन सही थे। इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही उत्तर होगा। ओके बच्चों, आगे देखते हैं कौन सी आकृति दूसरों के साथ मेल नहीं खाती है। इनमें से वो कौन सी आकृति है जो दूसरों के साथ मेल नहीं खाती है? तो देखो वो आप वो आप अब वो आपकी आकृति है option number A. Option number A आकृति आपकी जो दूसरे के साथ मेल नहीं खाती है, क्योंकि सभी में आप देख लो सभी आकृतियां आप यहाँ पर आप नोटिस करोगे ऑप्शन नंबर ए वाली आकृति कुछ इस तरह से बनी हुई है और ये साइड में इसका बंद है, मतलब ये जो आप इस तरह को देख रहे हो ना ये वाला, इस इसी इसी प्रकार से ये सबसे अलग आकृति है। सभी में देखो, सभी में क्या है, ये ये भी मतलब बंद तो सभी तरफ से आकृति, पर ये इस तरह से बंद है। किस तरह से? ऐसे करके और ऐसे करके, इसलिए ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही उत्तर होने वाला है। ओके बच्चों, और होपफुली इस वीडियो में मैं पांच क्वेश्चन करवा चुका हूँ। अगले वीडियो में फिर से पांच क्वेश्चन लेकर आऊंगा। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।